हाय नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त संजय कुमार आप सभी का Sanjay Chem Tutorials में स्वागत करता हूं। आज झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा एक नया अपडेट दिया गया है। उस अपडेट में बताया गया कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल का टेंथ और ट्वेल्थ का जो एग्जाम होने वाला है वो कैसा होगा, ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव। पहली बात है तो ये कह रहा है कि ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा। दूसरी बात है ये कह रहा है कि टर्म वन का एग्जाम होगा या टर्म टू का एग्जाम होगा। ये दोनों बातों को आज पूरा पूरी क्लियर कर दिया गया है झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष के द्वारा। तो आज हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार का एग्जाम होगा, उसको डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं। देखें आज का एकदम ताजा न्यूज है, 28 जनवरी का न्यूज है 2022, प्रभात खबर में दिया गया है आपका। देखिए रांची वाले पेज में दिया गया है। तो यहाँ पे देखेंगे क्या-क्या चीजें इन्होंने बताने का प्रयास किया और कैसे एग्जाम होंगे वो सारी चीजें। तो देख सकते हैं यहाँ पे ओ एम आर सीट उत्तर पुस्तिका दोनों पर होगी इंटर की परीक्षा और मैट्रिक की परीक्षा। वो क्या कह रहा है कि आपका ओ एम आर सीट पर भी एग्जाम होगा और सब्जेक्टिव के लिए जो हम लोग कहते हैं ना उत्तर पुस्तिका, उस पे कॉपी में भी लिख के भी एग्जाम होगा। वो दोनों टाइप का पर एग्जाम ले रहा है। लो तबाही मचा दिया। धमाकेदार लेटेस्ट अपडेट के साथ आ चुका है आपके लिए। किस प्रकार का एग्जाम होने वाला, ओ एम आर सीट पर टिक लगाओ नंबर पाओ भी और लिखो और नंबर पाओ, लो दोनों तरीके से एग्जाम आपका होने वाला है। इसी न्यूज को एकदम पूरे बेहतरीन तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। इसने क्या-क्या एक्सप्लेन किया, किन किन चीजों को के बारे में इसने बताने का प्रयास किया, इसके बारे में हल्का सा देखते हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा देखिएगा इसको क्या-क्या कहा जा रहा है। सबसे पहली बात है, ऊपर की बातें देखते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पे देखो क्या दिया है, ओ एम आर सीट एवं उत्तर पुस्तिका पर होगी, दोनों, दोनों पर होगी मैट्रिक इंटर की परीक्षा। लो तबाही करने वाला है, उत्तर पुस्तिका लिखो भी और नंबर भी पाओ। ठीक है, उसके साथ ही साथ और भी चीजें क्या कर रहा है देखना, ध्यान देना। यहाँ पे देखिए दो नहीं जैक अब, अब एक बार ही लेगा परीक्षा, वो भी परीक्षा का तिथि भी का दे रहा है कब, मार्च या अप्रैल में। मार्च के लास्ट वीक ऑफ मार्च और अप्रैल का फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम होगा। अप्रैल के फर्स्ट वीक में और मार्च के लास्ट वीक में आपका एग्जाम लेगा। कितना एग्जाम लेगा, एक एग्जाम लेगा, वो भी कितना, दोनों को जोड़ के, पहला टर्म और दूसरा टर्म दोनों को जोड़ के आपका एग्जाम लेने की बातें हो गई है क्लियर। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया, रांची के द्वारा दिया गया है। देखिए यहाँ पे हम लोग पूरे लेटेस्ट अपडेट को पूरे जानकारी लेते हैं। इंटरमीडिएट 2022 की परीक्षा की तिथि 10 फरवरी तक घोषित हो जाएगी। देखो आपका डेट भी आ जाएगा, डेट शीट भी आ जाएगा, कितना तक, 10 फरवरी तक आपका डेट शीट भी आ जाएगा।
झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष की नियुक्ति के बाद परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी गई है। जैसे ही झारखंड एकेडमिक काउंसिल का अध्यक्ष जी का चुनाव हुआ, जैसे नियुक्ति हुआ, उसके बाद ये सारी प्रक्रिया एकदम जोर शोर से एकदम शुरू कर दिया गया है। परीक्षा का, परीक्षा के प्रारूप में बदलाव को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा प्रस्ताव को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इसमें यह भी कहा जा रहा है कि एग्जाम का पैटर्न कैसा होगा उसको एकदम लास्ट रूप में दिया जा रहा है। किस प्रकार से एग्जाम होगा ये सारी चीजें आपको बताया जा रहा है। उसके आगे देखने का प्रयास करेंगे क्या कहा जा रहा है। फरवरी के प्रथम, देखो फरवरी के प्रथम सप्ताह में इस पर अंतिम निर्णय हो जाने की संभावना है। नए पैटर्न पे क्या किया जाएगा, एग्जाम होगा या पुराने पैटर्न पे होगा, इसकी संभावना बताई जा रही है कि अंतिम वीक में ये हो जाएगा। नए प्रस्ताव में देखो, नए, नया जो पैटर्न होगा उसमें क्या कहा जा रहा है, नए प्रस्ताव में प्रश्न पत्र के पैटर्न में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। जो आपका क्वेश्चन मिलेगा, प्रश्न पत्र का जो पैटर्न था, प्रीवियस पैटर्न था, उसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा, ठीक है, नहीं किया जाएगा। अब मैट्रिक इंटर की परीक्षा एक ही बार में ली जाएगी। अब एग्जाम कितनी बार में लिया जाएगा, हम लोग का एग्जाम दोनों एग्जाम एक ही बार में लेगा, परंतु दोनों टर्म की परीक्षा होगी। देखो सबसे बड़ी बात यहाँ कि दोनों एग्जाम टर्म वन और टर्म टू तो लेगा, लेकिन दोनों एक ही साथ में ले लेगा, एक ही बार में आपको ले लेगा पूरे सिलेबस का। आपके चैप्टर जितने भी चैप्टर्स हैं सारे चैप्टर्स को एक ही साथ ले लिया जाएगा। जो आप लोग इतना दिमाग लगा रहे थे इधर उधर हम लोग कर रहे थे ना, हल्का सा हम लोग को इजी हुआ था कि आधा चैप्टर टर्म वन के लिए, आधा चैप्टर टर्म टू के लिए, लेकिन यहाँ पे एग्जाम जो होगा वो दोनों टर्म का एक ही साथ ले लिया जाएगा। तो देखिए आगे देखते हैं कि कैसा वो एग्जाम लेगा, सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव, वो देखते हैं। देखिए परीक्षा मार्च के अंतिम या अप्रैल के प्रथम सप्ताह में शुरू होने की संभावना है। संभावना क्या दिया जा रहा है, कंफर्म तो नहीं किया है, लेकिन संभावना दे रहा है कि मार्च के क्या होगा, मार्च के लास्ट वीक में, एकदम लास्ट मतलब 25, 26, 27 ये सारे डेट में, या प्रथम वीक ऑफ क्या आपका अप्रैल में एग्जाम होने की संभावना, एग्जाम होगी आपकी 100% एकदम कंफर्म कर लो। अब परीक्षा देखो, अब परीक्षा कैसा होगा, अब परीक्षा ओ एम आर सीट एवं उत्तर पुस्तिका दोनों पर ली जाएगी। देखो कंफर्म कर दिया आपका एग्जाम कैसा लिया जाएगा, आपको उत्तर पुस्तिका ओ एम आर सीट पर भी लिया जाएगा और कैसा लिया जाएगा, उत्तर पुस्तिका पर भी लिया जाएगा, मतलब आपका रिटर्न भी एग्जाम होगा और ऑब्जेक्टिव भी एग्जाम होगा, ठीक है। इसमें देखिए आगे क्या बताने का प्रयास किया है, ऐसे में ऐसे में बहुविकल्पीय मतलब एमसीक्यू वाले एवं लिखित उत्तर वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें आपके रिटेन एग्जाम और एमसीक्यू दोनों, सब्जेक्टिव और एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव दोनों एग्जाम्स में दोनों क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, ठीक है।
देखिए ऐसा इसलिए करने की तैयारी है, ये तैयारी चल रहा है पूरा, ठीक है, एकदम पूरा तैयारी चल रहा है कि इसी तरीके से एग्जाम ले लेंगे, ऐसा करने की तैयारी है। और ये तैयारी में देखो ये क्या कर रहा है कि पूर्व में घोषित परीक्षा इसी पैटर्न के अनुरूप लेने की बात कही गई थी। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि पहले आप लोग को बता दिया गया था कि टर्म वन का एग्जाम होगा जो कि ऑब्जेक्टिव होगा, टर्म टू का एग्जाम होगा वो सब्जेक्टिव होगा, तो ऐसी बात कही गई थी, इसलिए इसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए एग्जाम की बातें आगे की जा रही है। ठीक है, आगे क्या कर रहा है कि पूर्व में घोषित निर्देश के अनुरूप इस वर्ष की परीक्षा दो टर्म में होनी थी। प्रथम चरण की परीक्षा ओएमआर सीट में, that means objective, एवं दूसरे टर्म की परीक्षा कैसी, उत्तर पुस्तिका में, मतलब सब्जेक्टिव की बात कही गई थी, जिसमें 40-40 नंबर का परीक्षा होना था। ठीक है, 40-40 नंबर का एग्जाम होना था। सब्जेक्टिव एक फर्स्ट टर्म वन में जो कि क्या था, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, टर्म टू में कैसा था, सब्जेक्टिव क्वेश्चन था। ऐसा क्वेश्चंस को वो एग्जाम लेने की बात कहा गया था। कितने कितने मार्क्स का, 40-40 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाने का बात कहा गया था। तो अब क्या कर रहा है, दोनों को मिला के एक में ही कर दिया। देखो अब इस पर, इस प्रारूप में परीक्षा लेने की तैयारी, अब एग्जाम कैसा होगा वो देखो कंफर्म कर दिया कि अब दोनों टर्म की परीक्षा एक साथ होने पर 80 अंक में से 40 अंक की परीक्षा प्रथम चरण की परीक्षा के अनुरूप होगा, 40 नंबर का ओएमआर सीट पे होगा और 40 नंबर का क्या होगा आपका सब्जेक्टिव होगा जो कि रिटेन एग्जाम होगा। देखो ओएमआर सीट पर ली जाएगी, जबकि दूसरे चरण की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर होगी। ठीक है, तो दोनों आपका एग्जाम एकदम होगा एक ही साथ, एकदम कंफर्म हो जाइए, एकदम तैयारी में जुट जाइए, एकदम 100%। प्रथम चरण, चरण की परीक्षा के सभी प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे। बहुविकल्पीय मतलब क्या होता है, एमसीक्यू होगा। प्रथम चरण के जितने भी चैप्टर थे उसका सारा एग्जाम कैसा होगा, ऑब्जेक्टिव से एग्जाम होगा। दूसरे चरण की परीक्षा में लघु उत्तरीय आपके क्वेश्चन होंगे। दूसरे चरण की परीक्षा में कैसा होगा आपका बाबू, तो लघु उत्तरीय प्रश्न आपके होंगे, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। ठीक है, उसके बाद देखो यहां पे चीजें और क्या है, वह दीर्घ उत्तरीय समेत सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। दूसरे टर्म में क्या होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप भी देगा, छोटा वन मार्क्स भी देगा, टू मार्क्स भी देगा, थ्री मार्क्स भी देगा। इस टाइप के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के सभी प्रकार से पूछे जाएंगे। टर्म टू वाले जो एग्जाम टाइप में दिया जा रहा है, लिखने वाला एग्जाम जो होगा वो होगा उस टाइप में। उसके बाद कह रहा है कि इस क्यों हो रहा है इस प्रारूप का चयन, इसका चयन क्यों किया जा रहा है, इस टाइप का एग्जाम क्यों लेने की बातें कही जा रही है, क्यों हो रहा है। कोविड 19 के संक्रमण के कारण वर्ष 2022 में मैट्रिक इंटर की परीक्षा दो चरणों में लेने की बात कही गई थी, लेकिन दिसंबर के प्रथम चरण में परीक्षा नहीं हो सकी। अब दो चरणों की परीक्षा लेने के लिए पर्याप्त समय नहीं होने के कारण एक ही चरण में परीक्षा ली जाएगी। अब क्या कर रहा है कि दो चरण में नहीं ले पाए, दो बार एग्जाम नहीं ले पाए तो एक ही बार में ली जाएगी, परंतु विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो, इस कारण पूर्व में तय परीक्षा पैटर्न के अनुरूप ही परीक्षा ली जाएगी। ठीक है, तो ये भी कहा जा रहा है, देखो ये आपकी बातों को भी वो ख्याल रख रहा है कि जैसे हम पैटर्न दिए थे उसी पैटर्न पर ही हम एग्जाम लेंगे, ऐसे नहीं कि कुछ नया पैटर्न दे दें। लेकिन बस ये गल ये हो रहा है कि आपका जितना सिलेबस था आधा आधा करके दो बार एग्जाम ले रहा था, लेकिन अब क्या कर दिया, दोनों को मिला के क्या कर दिया, एक ही बार में एग्जाम ले लेगा। जो प्रीवियस ईयर्स में जैसे एग्जाम्स होते थे उसी टाइप में वो एग्जाम ले लेगा। लेकिन याद रखना कि टर्म वन का जितना सिलेबस है, टर्म वन का जितना सिलेबस है उसको ऑब्जेक्टिव के लिए ही तैयार रखिएगा, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए। और टर्म टू का जो एग्जाम होगा उसमें सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव सारे के लिए आपको तैयार करना हंड्रेड परसेंट, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या कहा जा रहा है, उसके बाद देखिए अब तीन घंटे की का मिलेगा समय। अब एग्जाम जो होगा वो कितने घंटे का होगा, पहले 40 मार्क्स का रहता था, ठीक है, उसमें कितना घंटा होता था, डेढ़ घंटे का होता था। अब क्या होगा, 80 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, तो कितने घंटे का टाइम मिलेगा, तीन घंटे का टाइम होगा। देखो परीक्षा में बदले प्रारूप में परीक्षार्थियों को अपूर्व की भांति 80 मार्क्स का, 80 अंक का परीक्षा के लिए जितना समय दिया जाता था उतना ही समय मिलेगा परीक्षार्थियों को। अब तीन घंटे का समय मिलेगा। कितने टाइम मिलेंगे जी बाबू साहब, तीन घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। चलिए एक और, एक और ताजा है, ताजा लेटेस्ट न्यूज है आप लोगों के लिए, देख लीजिए कि आपकी जो परीक्षा होने वाली है उस पर भी एक विचार किया जा रहा है। गृह केंद्र पर ही पर भी विचार, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा इस वर्ष गृह केंद्र पर लेने का प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है। इससे संबंधित तैयारी होने वाली परेशानी समेत विभिन्न पहलुओं पर विचार किया जा रहा है। एक और स्पेशल न्यूज दिया गया कि आपका जो एग्जाम होगा वो एग्जाम का सेंटर जो होगा, जहां एडमिशन है वहीं पर उसका एग्जाम होने पर भी विचार किया जा रहा है। तो ये बातें दिमाग में नहीं सेट कर लेना कि एग्जाम अपने, अप, अपने वाले स्कूल में होगा तो वहां पे चोरी करेंगे, डकैती करेंगे, ये चीजें नहीं, क्योंकि वहां पे जो एग्जामिनर जो आएगा ना वो दूसरे स्कूलों से एग्जामिनर आएगा। एग्जाम को लेने वाला आपका सिर्फ बिल्डिंग रहेगा, आपका डेस्क रहेगा, लेकिन एग्जाम लेने वाले टीचर जो रहेंगे वो लेटेस्ट टीचर आ जाएंगे दूसरे स्कूलों से। तो वो फिर ये दिमाग से हटा देना कि हम ऐसे वैसे करके एग्जाम में अच्छा कर लेंगे, ठीक है। तो यहां से कुल मिला के कंक्लूजन हमने निकाला, तो ये कंक्लूजन निकाला कि आपके एग्जाम अब जो होंगे वो एक ही बार में एग्जाम होंगे। टर्म वन भी होगा एक ही बार में और टर्म टू भी होगा एक ही बार में। टर्म वन वाला जो है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, टर्म टू में कैसा होगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान में, अरे एक ही बार में होगा, 40 मार्क्स का एक एक करके पूछता था, तो अब कितने मार्क्स का एग्जाम होगा, 80 मार्क्स का पूरा पूरी क्वेश्चन होगा, वो भी तीन घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि आपका अभी आपके पास देखो इस पे कंक्लूजन हम लोग निकालते हैं।
आपके पास अभी पूरा पूरी फरवरी बचा है और मार्च बचा है, ठीक है, फरवरी और मार्च बचा हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पे कुल मिला के देखें तो आपके पास सिक्सटी डेज है। आपने टर्म वन की तैयारी पूरी कर ली थी, पूरा टर्म वन को आपने पूरा एकदम अच्छे से तैयारी कर ली थी। अब टर्म वन का जो तैयारी है उसमें क्या करना है, सिर्फ रिवीजन करना होगा, रिवीजन करना है, ठीक है। टर्म वन वाले को क्या करना है, रिवीजन करना है। और टर्म, टर्म टू का जो सिलेबस है उसमें क्या करना है, एकदम धड़ल्ले से लग जाना है, जी जान लगा देना है, तब आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट बेहतरीन बनने का संभावना होगा। अगर आप क्या करेंगे कि टर्म टू का भी अच्छा से तैयारी नहीं कर पाएंगे, टर्म टू को भी रिवीजन नहीं करेंगे, तो आपका एग्जाम इस बार की एग्जाम आपका कोविड के कारण और भी गलत होने की संभावना हो रही है। इसलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा बच्चों, क्या करना है कि टर्म वन और टर्म टू को एकदम पूरा पूरी एकदम अच्छे से तैयार कर लो। और आपकी तैयारी जो है chemistry की तैयारी एक फरवरी से एकदम शुरू हो जाएगी। डेली रात के आठ बजे, रात के आठ बजे लाइव क्लासेस में होगी। क्या होगा, टर्म वन और टर्म टू, मतलब ये जो फाइनल एग्जाम है ना, इसका पूरा तैयारी हम लोग पूरा क्वेश्चन करवाएंगे। कब, आठ बजे रात को, डेली रात आठ बजे, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना है, इस चैनल को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए अपने सारे मित्रों के पास और subscribe कर लीजिए, ताकि आपको क्या कर सके कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन होंगे हर एक चैप्टर से थ्योरी के साथ आपके ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारा क्वेश्चंस को करवाया जाएगा। इसलिए आप लोगों को चिंता तो बिल्कुल नहीं करना है, बस इस चैनल को शेयर कर देना, subscribe कर देना और chemistry की जिम्मेवारी आपको मेरे ऊपर छोड़ देना कि chemistry का पूर्ण तैयारी हम कराएंगे आपको, ठीक है। बस चैनल को subscribe कर दीजिए और डेली रात के आठ बजे जुड़-, जुड़िए। कब से, एक फरवरी से कंटिन्यू तब तक चलेगा जब तक आपका एग्जाम ना हो जाए। इसलिए यहाँ पे डेली जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। और हाँ, बात ध्यान देना कि ये सारे जो होंगे वो लाइव क्लासेस ओनली होंगे, उसके बाद वीडियो अपलोड नहीं होता है, तो ये बातें भी ध्यान देना। चलो फिर मिलते हैं नई लेटेस्ट अपडेट और नई वीडियो के साथ। चलो आज के लिए इतने ही, सभी को बाय बाय, टेक केयर और अच्छे से तैयारी करने के लिए।